अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम के आज की अध्याय में हम बताएंगे सेल्स रजिस्टर और पर्चिस रजिस्टर क्या है टेली प्राइम में नहीं कैसे देखते हैं इन्हें Excel या PDF में कैसे export करते हैं और इनका print कैसे निकाल सकते हैं टेली में हम जितने भी transactions record करते हैं उन सब की एक साथ report हम Daybook के द्वारा देख सकते हैं Daybook के बारे में हम detail में अपनी वीडियो no.35 में पहले ही बता चुके हैं पर यदि आपने sales या purchase के जो transactions record किये हैं सिर्फ उनकी report देखना चाहते हैं तो Tally ने उसके लिए sales register और purchase register का option अलग से दिया है तो चलिए sales register और purchase register के बारे में जान लेते हैं sales register में हमें sales यानि विक्रे से संबंदित सभी जानकारी एक साथ मिल जाती है जैसे दिनांक, customers का नाम, पताव, voucher number, item का नाम, उसकी quantity, rate, total bill, amount, इत्यादी इसी तरह purchase register में purchase यानि खरीट से संबंदित सभी जानकारी एक साथ मिल जाती है जैसे दिनांक, suppliers का नाम, पताव, voucher number, item का नाम, उसकी quantity, rate, total bill, amount, इत्यादी संक्षिप में हम ये कह सकते हैं कि इन register में हमने party का लेजर बनाते समय और sell purchase के transactions record करते समय जो भी details दी होंगी वे सभी एक साथ एक ही इस्थान पर देखने को मिल जाती है sales register और purchase register को देखने के दो तरीके हैं तो चलिए पहला तरीका देखते हैं अभी हम gateway of tally पर हैं यहां से हमें display more report पर जाना होगा उसके लिए d press करेंगे अब account books के लिए a press करेंगे यह देखें यहां registers hiding के अंतरगत बहुत सारे registers दिखाई दे रहे हैं जैसे contra register, payment register, receipt register, sales register, purchase register रित्यादी हम sales register देखना चाहते हैं इसलिए इसका shortcut S press करेंगे यह देखें sales register open हो गया है यहां हमें sales की month wise जैसे April, May, June से लेकर मार्श तक की report दिखाई दे रही है आप जिस भी माह के सभी sales vouchers देखना चाहते हैं उस पर जाकर enterprise करें हम December के सभी sales vouchers देखना चाहते हैं तो December पर जाकर enterprise कर रहे हैं यह देखें इस माह में जितनी भी sales चाहे वे cash में हुई हो या credit में सभी दिखाई दे रही है अब हम F12 प्रेस करके कुछ configuration कर लेते हैं यहां हम सबसे उपर show narrations option को yes कर रहे हैं ऐसा करने से यदि हमने vouchers में narrations दी होंगी तो वो दिखाई पड़ेंगी इसके बाद है format of report इसमें हम detailed को select कर रहे हैं अब report में हम stock item की details भी देखना चाहते हैं इसलिए show inventory details को yes कर लेते हैं इसे तरह आप अपनी जरूरत के हिसाब से अन्य options को yes या no कर सकते हैं अब इस screen को accept कर लेते हैं यह देखें December माह के सभी sales vouchers की detail आ रही है अगर आप चाहें तो इस report को column format में भी देख सकते हैं इसके लिए F at press करें देखें ऐसा करते ही column register alteration के एक screen आ गई है यहाँ पर बहुत सारे options दिखाई दे रहे हैं आप इन्हें ध्यान से पढ़ लें और अपनी जरूरत के नुसार yes या no कर लें हम सभी को yes कर रहे हैं आखिर में type of column में end of list को select करके इस screen को accept कर लेते हैं देखिए रिपोर्ट अब register format में आ रही है और हमने जिन options को yes किया था वे सभी यहां अलग-अलग columns में दिखाई दे रहे हैं सभी columns को right arrow और left arrow key से scroll करके देखा जा सकता है यदि आपने voucher बनाते समय कॉलम में दिखाई दे रहे heading के अंतरगरत उनसे संबंधे details दी होंगी तो वे यहां पर दिखाई देंगी हमने अधिकांश में कोई details नहीं दी थी इसलिए ज्यादा तर columns blank का रहे हैं इस प्रकार आपने जो cells की हैं उनकी संपुर्ण details cells register के माध्यम से एक जगह पर देखी जा सकती है अब यदि आप इस report को export करना चाहते हैं यानि इस report को excel या pdf के format में लेना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं चलिए ये भी बता देते हैं एक्सपोर्ट करने के लिए यहां टॉप बार में export पर क्लिक करें या फिर shortcut alter और E की इसको प्रेस करें अब current के लिए R प्रेस करें देखे ऐसा करते ही यहां पर सामने एक screen आ गई है जिसमें export से संबंदित सभी details दिखाई दे रही हैं जैसे report type, format of report, file format, export to, folder path और file name यदि आप इन बैसे किसी में भी कुछ परिवर्दन करना चाहते हैं जैसे file का format या file का नाम बदलना चाहते हैं तो बदल सकते हैं इसके लिए आपको इसे configure करना होगा configure करने के लिए c press करें ऐसा करते ही list of configuration आ गई है यहां से आप जिस option में भी alteration करना चाहते हैं कर सकते हैं हम file का format jpeg से बदल कर excel करना चाहते हैं उसके लिए down arrow से file format पर जाएंगे अब enter press करेंगे अब list of file formats में से अपनी आवशक्ता नुसार format select कर लेंगे हम excel पर जाकर enter press कर रहे हैं अब control और A keys से इसे accept कर लेंगे यह देखिए setting update हो गई है अब send पर click करें या E press करें देखिए ऐसा करते ही report export हो गई है और excel में open भी हो गई है चलिए हम इसको बंद करके फिर से टैली पर चलते हैं यदि आप इस register का print निकालना चाहते हैं तो उसके लिए control और P press करें अब यदि आप print के पहले कुछ configure करना चाहते हैं तो उसके लिए C press करें पूरी configuration list देखने के लिए show more पर जाकर enter press करें अब इस list में आपको जहां भी कोई change करना हो down arrow से उस पर जाकर enter press करें हमें कोई change नहीं करना है इसलिए हम escape key press करके वापस पहले वाली screen पर चलते हैं यदि आप सीधे print निकालना चाहते हैं तो P press करें और यदि उसके पहले print preview देखना चाहते हैं तो I press करें देखें हमारी सभी entries प्रिंट होने पर इस प्रकार दिखाई देंगी यहां पूरा preview देखने के लिए आप right arrow key का उपयोग कर सकते हैं प्रिव्यू देखने के बाद उससे बाहर आने के लिए escape key press करें अब यदि आप print करना चाहते हैं तो P press करके कर सकते हैं हम escape key press करके फिर से register पर चलते हैं अभी आपने देखा कि cells register किस तरह देखते हैं ठीक इसी प्रकार हम F4 key press करके यहीं से purchase register या यहां दिखाई दे रहे अन्य किसी भी register को देख सकते हैं चलिए अब इन registers को open करने का दूसरा तरीका भी बता देते हैं तैली में अगर आप कोई काम कर रहे हूं और उस काम को बंद किये बिना ही कोई register open करना चाहते हैं तो go to की साहता से कर सकते हैं उसके लिए alter और G प्रेस करेंगे अब registers पर जाकर enter प्रेस करेंगे show more पर जाकर enter प्रेस करेंगे देखे सभी registers के नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप इन में से अपनी जरूरत के अनुसार सिलेक कर सकते हैं इस वीडियो में आपनी जाना सेल्स रजिस्टर और परचेस रजिस्टर के बारे में आज के लिए वस इतना ही धन्यवाद